दो मई को एलसीबी ने दो चार पहिया वाहनों से लाई जा रही अठारह लाख सैंतीस हजार रुपए कीमत की सुगंधित तंबाकू जब्त कर आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई की है और न्यायालय ने चार दिन का पीसीआर दिया था।
यह तंबाकू छत्तीसगढ़ सीमा से लाया जा रहा था और इस क्षेत्र में कोरची, बेलगांव, कुरखेड़ा और आरमोरी मुख्य स्थान है। तो स्थानीय प्रशासन क्या करता है, ऐसा सवाल अब क्षेत्र के नागरिकों द्वारा उठाया जा रहा है और तीव्र आक्रोश व्यक्त किया जा रहा है। यहाँ भी खुलेआम चर्चा है कि छत्तीसगढ़ सीमा रेखा पर मुख्य विक्रेता से सुगंधित तंबाकू का वितरण पूरे गढ़चिरौली जिले के आसपास के जिलों में किया जा रहा है। इसका भी खुलासा हुजा की पकड़े गए अपराधी ने किया है। सुगंधित तंबाकू आरमोरी में चिल्लर विक्रेताओं को बेचा जाने वाला था, तो वो चिल्लर विक्रेता कौन? आरमोरी क्षेत्र में ठाणेगांव, वसाड़ा, देउड़गांव, लोहारा समेत वडसा, कुरखेड़ा, लाखांदूर तालुका सुगंधित तंबाकू के गढ़ बन गए हैं, लेकिन स्थानीय प्रशासन तंबाकू उत्पादों पर कोई कार्रवाई किए बिना शांत बैठी है। यह भी चर्चा का विषय बना हुआ है। यह व्यवसाय का मुख्य स्थान कुछ किराने की दुकान, कुछ छोटे बच्चे के खाद्य पदार्थ बेचने वाली दुकान बन गई है और इस व्यवसाय का मुखिया आरमोरी का एक पुराना सुगंधित तंबाकू विक्रेता है, जो सफेद कपड़े पहनते हुए कह रहा है, मैं वह नहीं हूँ। इसके साथ दो आरमोरी बर्डी स्थानीय व्यक्ति और एक मटन मार्केट के पास एक व्यक्ति इस व्यवसाय में लुप्त होने की चर्चा जनता में की जा रही है। INBCN NEWS के लिए गढ़चिरौली से हरेंद्र मडावी की रिपोर्ट।